नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे NIMHANS Hospital Bangalore. कुछ दिन से कमेंट आ रहे थे ऑनलाइन ऑफलाइन किस तरह से अपॉइंटमेंट लें और कौन कौन से मतलब विभाग में किस तरह से Neurology, Neurosurgery और Pshychiatry डिपार्टमेंट में किस तरह से अपॉइंटमेंट लेंगे आप लोग, क्या सही रहेगा, ऑनलाइन सही रहेगा या ऑफलाइन सही रहेगा। किसी के कमेंट आ रहे थे कि ऑनलाइन नहीं हो पा रहा है तो मुझे वहाँ कुछ दिन रुकना पड़ेगा। तो आज हम लोग पूरा डिटेल से बात करेंगे किस तरह से प्रोसेस करना है आगे। सबसे पहले आप लोग अगर मन बनाए हैं वहाँ आपको ट्रीटमेंट कराना है निम्हांस में या कोई भी डिपार्टमेंट में निम्हांस के, वहाँ सब फेमस है Neurology, Neurosurgery और Pshychiatry डिपार्टमेंट में। Pshychiatry बहुत फेमस है वहाँ पे, जो कि मेंटल डिसऑर्डर, जो मानसिक रोगियों के लिए सबसे बेस्ट हॉस्पिटल है। और Neurosurgery, Neurology डिपार्टमेंट अलग है वहाँ पे, मगर अपॉइंटमेंट एक ही OPD में होती है, आप एक ही जगह से सारे अपॉइंटमेंट होगी। सबसे पहले आप ऑनलाइन, अब सिंपल मैं ऑलरेडी मैं इस वीडियो में, इस चैनल में ऑलरेडी आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और उन इस चैनल का प्लेलिस्ट में जाएंगे आप। प्लेलिस्ट में जाने के बाद आप एक NIMHANS Hospital Bangalore का प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसमें ऑलरेडी मैं 40 से ऊपर वीडियो डाल चुका हूँ। उसमें एक एक इन्फॉर्मेशन हर चीज़ के बारे में, मैं कितना कॉस्ट, क्या खर्चा होगा वहाँ पर, scanning, Neurology, Neurosurgery, Pshychiatry department में भी कुछ बीमारियों का भी मैं वहाँ पे ट्रीटमेंट कॉस्ट बता चुका हूँ। और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है रिलेटेड, होटल वहाँ पे कहाँ रुकना है, कितना खर्च पड़ेगा होटल में, ऑलरेडी मैं होटल का लिस्ट भी डाल चुका हूँ। आप वहाँ से नंबर भी ले सकते हैं। होटल में आपको रुकने के लिए भी कोई दिक्कत नहीं है। आप हॉस्पिटल में क्या खर्च होगा, क्या ट्रीटमेंट की खर्च होगी, मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। और इस वीडियो में मैं ऑनलाइन, मैं कहूँगा कि अगर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट हो जाती है तो आप ऑनलाइन करें अपॉइंटमेंट। अगर किसी किसी समय हॉस्पिटल का वेबसाइट सर्वर डाउन हो जाता है जिससे कि ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा है। अगर किसी को इमरजेंसी नहीं है कि प्लान आप कर चुके हैं कि मुझे कोई भी न्यूरो, मुझे फ़ोन आते हैं मैक्सिमम Neurology डिपार्टमेंट से, जो लोग को मसल्स प्रॉब्लम है या कोई भी मतलब स्ट्रोक ये सब से रिलेटेड है, मसल्स से रिलेटेड, तो कुछ कुछ का फ़ोन भी आया था मुझे, बहुत इम्प्रूवमेंट है अभी। वो लोग रिव्यू देते हैं कि आपके, आप मुझे, आपके वजह से मुझे बहुत हेल्प मिला, क्योंकि इस तरह का चैनल कोई यूट्यूब पर नहीं था। मैं भी जब ये इस मतलब NIMHANS जाने के लिए ये कर रहा था तभी कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं था यूट्यूब में। मैं अभी इतना इन्फॉर्मेशन डाल चुका हूँ अपने चैनल में कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आप लोग सबसे पहले सर्वर अगर डाउन है तो ठीक है, कोई बात नहीं, कुछ दिन एक दो दिन ट्राई करें, नहीं हो रहा है तब आपको वहाँ आपका मतलब इमरजेंसी के हिसाब से आपको मतलब ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी, मतलब बहुत इमरजेंसी, आप बहुत परेशान हैं कोई भी बीमारी लेकर, या मानसिक बीमारी हो या Neurology से या Neurosurgery से कोई भी मानसिक बीमारी या कोई भी इस तरह का बीमारी हो जो आप बहुत परेशान हैं, आपको तुरंत दिखाना है, तो सबसे पहले आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ट्राई करेंगे, जो कि मैं ऑलरेडी प्रोसेस बाय प्रोसेस अपने चैनल में ही बता चुका हूँ। हिंदी में बताया हूँ, इंग्लिश में बताया हूँ, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ किस तरह से अपॉइंटमेंट लेना है। अपॉइंटमेंट आप ऑनलाइन ले लेंगे। ऑनलाइन लेने और ऑफलाइन में अंतर बस इतना है कि आप ऑनलाइन अगर लेकर जाएंगे अपॉइंटमेंट तो आपका जल्दी हो जाएगा, वहाँ पर आप काम जल्दी कर पाएंगे। जैसे आपको आज बेंगलोर पहुँचे, आप दिन भर में आज बेंगलोर पहुँच गए, आप कल का अपॉइंटमेंट लिए, एक दिन पहले आपको पहुँचना वहाँ पर। सुबह में आपको वहाँ पे छः बजे या पाँच बजे जितना सुबह हो सके आप OPD का, NIMHANS OPD में लाइन लगती है, आप वहाँ जाएंगे पता चल जाएगा, वहाँ पे आप लाइन में खड़ा हो जाएंगे। वहाँ तीन लाइनें लगती है, ऑनलाइन जो लोग ऑनलाइन एडमिशन पंजीकरण किए हुए हैं, जो ऑफलाइन जो वहाँ पे जाकर करेंगे, और जो और एक लाइन है जो लोग फॉलो अप पेशेंट है, जो ऑलरेडी दिखा चुके हैं, दोबारा जा रहे हैं या तीसरे बार जा रहे हैं, जो उनको बुलाया गया है। तो आप ऑनलाइन में क्या होगा, आप ऑलरेडी हर चीज़ फिलअप कर चुके हैं ऑनलाइन में, आप फीस भी दे दिए हैं, ट्वेंटी रुपीज़ लगता है आपको वहाँ पर पंजीकरण करने में। आप ऑनलाइन तो आपका वहाँ ऑनलाइन वाली लाइन जल्दी जल्दी आगे बढ़ेगी, आपको जल्दी जल्दी वहाँ प्रोसेस होगा। और ऑफलाइन में क्या है, आप फर्स्ट टाइम वहाँ जाकर आप करा रहे हैं तो आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। वहाँ पर आपको लाइन में ही फॉर्म दिया जाएगा, वहाँ पे गार्ड वगैरह, सिक्योरिटी गार्ड वगैरह खड़े रहते रहते हैं, वो लोग आपको फॉर्म देंगे, आपको खड़े होकर ही फॉर्म फिलअप करना होगा, कहीं बैठकर सारे डिटेल्स आप ऑनलाइन में जो भरेंगे वो आपको वहाँ पे फिजिकली ऑफलाइन में भरना होगा। तो इसी से लेट लग जाती है थोड़ा प्रोसेस, क्योंकि आप ऑफलाइन आप कोई भी फॉर्म भरे होंगे तो वो लोग डिटेल्स वहाँ पर टाइप करेंगे काउंटर में, तो टाइप करने में थोड़ा समय लगेगा। और ऑनलाइन में तो ऑलरेडी आप हर चीज़ आप वहाँ पे दे चुके हैं, बस आपको स्लिप जाएंगे, बस उसको ओके करेंगे, आपसे आधार कार्ड मांगेंगे जो पेशेंट है उनसे मिलाएंगे U H I D number और आपको ओके कर देंगे। तो इससे होगा क्या कि जो लोग ऑनलाइन करा कर आए हैं वो लोग जल्दी जल्दी, जैसे सुबह में आए हैं तो वो लोग बारह एक बजे तक दिखा कर चले जाएंगे, और जो लोग ऑफलाइन में हैं वो लोग का हो सकता है दो तीन चार बज जाए, थोड़ा सा आप समझ ही रहे हैं ये फिजिकल प्रोसेस है। वहाँ पर आप वहाँ पे टाइप करता है, वहाँ पे जो लोग काउंटर में बैठ के हैं उसमें थोड़ा सा समय लगता है, बस दो तीन घंटे का फ़र्क है और कुछ नहीं है। देखेंगे जितना भी ग्यारह बजे तक जितना भी रजिस्ट्रेशन होता है, पंजीकरण होता है वहाँ पर OPD में, सारे को देखा जाता है वहाँ पर उसी दिन। और वहाँ पे डॉक्टर यूनिट वाइज देखते हैं। जैसे आज अगर आप ट्यूसडे पहुँच गए तो यूनिट टू देखेंगे। इस तरह का भी मैं इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी डाल चुका हूँ अपने चैनल में, कौन से डॉक्टर किस दिन बैठते हैं, कौन से यूनिट किस दिन में है, तो आप मेरे चैनल में जाकर चेक कर लेंगे, एक बार देख लेंगे सारे वीडियो, इससे NIMHANS के रिगार्डिंग सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आप लोगों का। और ऑफलाइन में थोड़ा सा प्रोसेस, और जो फॉलो पेशेंट है वो लोग का भी जल्दी हो जाता है क्योंकि ऑलरेडी एक बार दिखा चुके हैं और जाएंगे तुरंत ही हो जाता है। तो इस तरह से आप लोग, क्योंकि मुझे कमेंट आ रहे थे कि कुछ दिन में रुक जाता हूँ, ऑनलाइन ले लेता हूँ, आपको जिस तरह से अच्छा लगे। अगर ऑनलाइन नहीं हो पा रही है तो आपको बहुत इमरजेंसी है तो आप ऑफलाइन में कर लें। आपको जिस दिन जाएंगे एक दिन पहले जाना है, आप जिस दिन दिखाएंगे अगले दिन जाए, आप दिखा कर आप फिर से वापस आ जाएंगे। उसके बाद डॉक्टर क्या बोलेंगे उसके हिसाब से आप अपना प्रोसेस ही प्रोसेस अपना स्टार्ट कर देंगे। इतना इन्फॉर्मेशन मुझे देना था इस वीडियो में। और भी मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, क्योंकि ये hospital cheap and best hospital है और ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल है। ये Neurology, Neurosurgery और मेंटल हॉस्पिटल है। इसके लिए बहुत मतलब बहुत फेमस हॉस्पिटल है ये, और बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता है यहाँ पर कम पैसे में। क्योंकि मुझे, मैं जितना भी वीडियो बनाया हूँ देखकर लोग वहाँ पर गए हैं तो मुझे कॉल भी आया बहुत लोगों का, और बोल रहे हैं कि फ़ायदा उनको बहुत हुआ है, उनको अच्छा इम्प्रूवमेंट हो रहा है। कोई OCD के भी कुछ कुछ पेशेंट मुझे कॉल किए थे कि हाँ इम्प्रूवमेंट हो रहा है, किसको बहुत अच्छा लगता है सुनने में। तो प्लीज़ आप लोग, हम लोग अब वीडियो को समाप्त करते हैं। आप लोग प्लीज़ अगर अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और कोई प्रॉब्लम हो और कुछ जानना जानकारी चाहते हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखेंगे। और मैं ऑलरेडी कमेंट बॉक्स में बहुत सारे को नंबर भी दे चुका हूँ, फ़ोन नंबर, आप उसमें भी कॉल करके मुझसे पूछ सकते हैं पर्सनली कोई डाउट हो तो। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और कोई अदर हॉस्पिटल के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में लिखेंगे, मैं उनका रिप्लाई करूँगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।